It can't be undone का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। It can't be undone का मतलब होता है कि इसे undone नहीं किया जा सकता। Undone का मतलब होता है अंडू करना, यानी कि मान लीजिए किसी चीज़ को आपने कुछ कर दिया और फिर आप ये कहें कि चलो मुझे ये नहीं करना था, इसे वापस कर दो, तो आप ऐसा नहीं कर सकते, यानी कि इसे पूर्ववत नहीं किया जा सकता या इसे रद्द नहीं किया जा सकता है। यानी कि जैसे आजकल हम कोई भी लाइन लिख देते हैं और उस लाइन को फिर कंट्रोल जेड कर देते हैं, कंट्रोल जेड मतलब अंडू हो जाता है या undone हो जाता है। तो यही इस पर कहा गया है कि अगर आप इसे एक बार कर लेते हैं तो इसे वापस नहीं किया जाएगा या इसे रद्द नहीं किया जा सकेगा। यानी कि जैसे आप ये कहें कि एक बार कोई निर्णय ले लिया जाए या कोई फैसला ले लिया जाए तो उसे रद्द नहीं किया जा सकता, तो आप कहेंगे once a decision is made it can't be undone. Once a decision is made it can't be undone. या फिर आप ये कहना चाहें कि परिणाम अपरिवर्तनीय है और इसे रद्द नहीं किया जा सकता या इसे आप फिर undone नहीं कर सकते हैं, तो आप कहेंगे the consequences are irreversible and it can't be undone. The consequences are irreversible and it can't be undone.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।